चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए वीडियो की सूचनाएं मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 13 अगस्त 2024 आज मंगलवार है। सावन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद नवमी तिथि शुरू हो जाएगी। विशाखा नक्षत्र सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद अनुराधा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज का राहुकाल दोपहर तीन बजकर चौवालीस मिनट से पांच बजकर बीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में संचार करेगा और सूर्य कर्क राशि में रहेंगे। 13 अगस्त 2024 दिन मंगलवार। चंद्रमा के गोचर के कारण किसी बात के कारण टेंशन आज हो सकती है। आपको जिन लोगों के आप परवाह करते हैं उनके साथ समय बिता सकते हैं। कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाने और कुछ नया देखने के लिए आज के दिन बहुत अच्छा है। आप अपने कुछ करीबी दोस्तों के साथ छोटी यात्रा कर सकते हैं। मौज मस्ती करें और आज जितना हो सके अपने काम की चिंता से दूर रह। दोपहर का समय आपके लिए अच्छा रह सकता है। आज पीला आपका लकी कलर रहेगा। कपड़ों के कुछ हिस्सों में यह कलर आप पहन सकते हैं। किसी ऊंचे और खास इंसान से मिलते समय घबराए नहीं और आत्मविश्वास बनाए रखें। यह सेहत के लिए उतना ही जरूरी है जितना काम धंधे के लिए। पैसा पैसे की अहमियत को आप अच्छे से जानते हैं, इसीलिए आज के दिन आपके द्वारा बचाया गया धन आपके बहुत काम आ सकता है और आप किसी बड़ी मुश्किल और आप किसी बड़ी मुश्किल से निकल सकते हैं। कोई दोस्त अपनी निजी समस्याओं के समाधान के लिए आपसे मशवरा मांग सकता है। आपको अपनी कल्पनाओं पर अधिक गौर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि संभव है कि वे आज सच हो जाएं। आज खाली वक्त किसी बेकार के काम में खराब हो सकता है। आज चाहे दुनिया इधर की उधर ही क्यों ना हो जाए, आप अपने जीवन साथी की बाहों से दूर नहीं हो सकेंगे। परिवार में किसी सदस्य के साथ कहां सुनी के चलते माहौल थोड़ा बोझिल हो सकता है, लेकिन यदि आप स्वयं को शांत रखें व धैर्य से काम ले तो सबका मूड बढ़िया कर सकते हैं। आप आज अपने परिवहन के साधन से परेशान हो सकते हैं। अगर कहीं किसी अगर कहीं किसी महत्वपूर्ण काम के लिए जाना है तो अपने लिए वैकल्पिक परिवहन की व्यवस्था कर ले और कोई बैकअप योजना तैयार रखें।
आज आप किसी भीतरी उलझन से परेशान हैं, लेकिन शांति बनाए रखें। यह समय जल्दी ही बीत जाएगा। परिवार के साथ समय भी बिताएं, परिस्थिति अनुकूल रहेगी। प्रतिष्ठित लोगों के साथ समय व्यतीत करना और सामाजिक गतिविधियों में भी हिस्सा लेना आपके व्यक्तित्व को और अधिक निखारेगा। विद्यार्थियों की एडमिशन अथवा पढ़ाई को लेकर कोई चिंता दूर होगी। दूसरों के सुझावों की वजह से दुविधा बढ़ने की संभावना है। जिन बातों को बदलने के लिए आप प्रयत्न कर रहे हैं वह बदलेगी। परिस्थिति को समझने की कोशिश करते र दुविधा दूर करने की कोशिश करें। दुष्टों के कह अपने दुष्टों के नहीं, अपने विचारों को समझने की कोशिश करें। काम से संबंधित बातों को नजरअंदाज करने से नुकसान हो सकता है। रिलेशनशिप ठीक करने के लिए आपको अपनी जिम्मेदारियां ठीक से निभानी होगी। पैर दर्द से संबंधित परेशानी भी होगी। आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा। रुके कार्यों के होने की संभावना है। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और भाइयों से सहयोग प्राप्त होगा। दोपहर में भाग्य का साथ बना रहेगा। धन लाभ और सहयोग प्राप्ति होगी। शाम को धन की कमी हो सकती है, लेकिन भी अल्प समय के लिए होगी। सावधानियां। मनोनुकूल तरीके से कार्य न बनने पर धैर्य और शांति बनाए रखें। किसी भी नकारात्मक प्रवृत्ति के व्यक्ति से अपनी योजनाएं शेयर ना करें, अन्यथा आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। किसी के आर्थिक मदद करते समय अपने बजट का भी ध्यान जरूर रखें। बात करते हैं लव लाइफ की। परिवारजनों तथा जीवन साथी का परिवार की व्यवस्था बनाने में पूरा सहयोग रहेगा। लव अफेयर्स के मामलों में लकी भी रहेंगे। आप अपने प्यार को ढूंढने के लिए काफी दूर आ गए हैं, लेकिन अब तक तलाश पूरी नहीं हुई है। लेकिन आपके पास दोस्तों में ही, लेकिन आपके खास दोस्तों में ही कोई ऐसा है जो आपको प्यार करता है, लेकिन उसने आपको अभी तक इस बारे में बताया नहीं है। हो सकता है उन्हें आपसे इनकार का डर हो या वे चाहते हों कि पहले आप पहल करें। उनके साथ कुछ समय बिताएं और आपको उनके दिल तक पहुंचने का रास्ता मालूम हो जाएगा। अपने साथी के लिए उपयुक्त उपहार की खोज आपके प्यार को और अधिक बढ़ाएगी। अपनी योग्यता और समझदारी से अपने साथी को यह महसूस कराने से नहीं चूकना चाहिए कि आप उनके प्रति कितने वफादार हैं। अपने दिल की इच्छाओं को अपने साथी के सामने रखने में हिचकिचाएं नहीं। अपने साथी के साथ अच्छे से रहें और उनके लिए कुछ खास जरूर करें। अब बात करते हैं करियर की। कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत और ईमानदारी की प्रशंसा होगी। हालांकि अभी भी अपने करियर को आगे ले जाने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी होगी। इसके लिए आप कुछ नई तकनीक भी सीख सकते हैं।
आपकी रचनात्मकता और अनुभव आपको अपने व्यावसायिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेंगे। अपने अनुभव अपने साथियों के साथ साझा करने से भी आपको लाभ होगा। आज आपको आर्थिक नुकसान के संकेत हैं, इसलिए पैसे को लेकर थोड़ा सावधान रहें। सिर्फ सुरक्षित निवेश का ही रास्ता चुनें या फिर सही समय आने का इंतजार करें। उन चीजों की खरीदारी करें जो बेहद जरूरी हों। अगर विलासिता का कोई सामान खरीदते हैं तो शायद नुकसान उठाना पड़े। आज मुट्ठी बंद कर ही चलें। काम करते हुए आप एक विस्तृत दृष्टिकोण अपनाते हैं, यह आपका सकारात्मक पहलू है और आज के दिन के अंत में आपका दृष्टिकोण लाभ में बदलेगा। जो भी करें ईमानदारी से करें। आपके काम की गुणवत्ता आपके काम की मात्रा से ज्यादा महत्व रखेगी। वफादारी स्वागत योग्य होगी जो किसी भी मुश्किल स्थिति से आपको बाहर निकाल देगी। व्यवसाय संबंधित आपकी कोई कार्य प्रणाली लाभदायक रहेगी और इसका उत्तम परिणाम हासिल होगा। प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय में कोई बड़ी डील हो सकती है। लापरवाही और उदारता व्यापार के लिए नुकसानदायक हो सकती है। आपको अपने अनुभव से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। विदेश से व्यापार कर रहे लोगों को कोई बड़ी डील फाइनल हो सकती है। यदि आपने पहले किसी सरकारी योजना में धन लगाया था तो वह आपको अच्छा लाभ अवश्य देगी। आप अपने परिवार के सदस्यों की जरूरतों पर पूरा ध्यान देंगे। परिवार में यदि किसी बात को लेकर परेशान चल रहे थे तो वह व्यर्थ होगी। आपको किसी की कहीं सुनी बातों पर भरोसा करने से बचना होगा। अब बात करते हैं सेहत की। आज स्वास्थ्य संबंधित छोटी समस्याओं से बचकर रहें। अगर आप समय पर ध्यान नहीं देंगे तो उपयुक्त सावधानी की कमी के कारण एक छोटी सी समस्या गंभीर रूप धारण कर सकती है। अगर आप अब भी स्थिति संभाल सकते हैं तो भविष्य में किसी भी परेशानी से बच सकते हैं। घरेलू उपाय आजमाने की बजाय अपनी स्वास्थ्य समस्याओं के लिए विशेषज्ञ की सलाह लें। आपको अपने डाइट में बदलाव करने की जरूरत है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहे। आपका दिन शुभ हो।